Hi everyone, एक और रेसिपी में आप सभी का welcome है। सो ये रेसिपी हमने पहले भी बनाया था, बट आज का जो तरीका है वो बिल्कुल ही अलग है, जिसके लिए मैंने ये सारे वेजिटेबल्स लिए हैं, जिसमें पंपकिन है, ड्रमस्टिक है, बैगन है, गाजर है और गोभी। सो ये है मसूर का दाल जिसको धोकर मैंने डाला है और ये सारे वेजिटेबल्स को कट कर लिया गया है और इसको धो लिया गया है। ओके, अब इन सभी वेजिटेबल्स को हम इसमें डाल लेंगे दाल के साथ। ओके, जितने भी वेजिटेबल्स हैं हम ज़्यादा क्वांटिटी में बना रहे हैं। ओके, सो ये है अदरक और लहसुन का पेस्ट और ये है कटा हुआ प्याज। उसके बाद हम इसमें डालेंगे कटा हुआ टमाटर और ये है करी पत्ता। उसके बाद हम इसमें डालेंगे कटा हुआ हरा धनिया पत्ता और ये है हल्दी पाउडर, मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर और जीरा पाउडर। ओके, सो हम ये कुकर में बना रहे थे, फिर हमने इसे चेंज कर लिया है। ओके, और ये है नमक, क्योंकि कुकर में हो नहीं पाया इसलिए। और ये है ऑयल, इसको हम पकाएंगे कढ़ाई में। ओके, और ये है हरी मिर्च। उसके बाद हम इसमें डालेंगे पानी जितनी ज़रूरत है। ओके, ज़रूरत के हिसाब से पानी डालना है। सो कुकर हमारा छोटा पड़ गया, इसके लिए इसको मैं बना रहा हूँ कढ़ाई में। अगर आप थोड़ा क्वांटिटी में बना रहे हैं तो आप कुकर में ही बनाइएगा, दो विसिल लगनी चाहिए। सो सारा जो वेजिटेबल्स और दाल था मैंने कढ़ाई में ट्रांसफ़र कर लिया है और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम इसको बॉईल होने के लिए छोड़ देते हैं जब तक ये बॉईल होता रहेगा। ओके, सभी वेजिटेबल्स और दाल पूरी तरह से बॉईल हो जाए, उसके बाद हम आगे का प्रोसेस स्टार्ट करेंगे। सो, ये देखिए बॉईल हो रहा है। तो अब हम लगाएंगे इसका तड़का, जिसमें मैंने लिया रिफाइंड ऑयल। तड़का बनाने के लिए आप सरसों का तेल का इस्तेमाल करें, सबसे बेस्ट रहेगा। मैंने डाला है लहसुन और ये है लाल सूखा मिर्च और ये है करिया पत्ता। उसके बाद हम इसमें डालेंगे सरसों और जीरा। ओके, थोड़ा सा पका लेंगे। ओके ओके हल्का सा हम इसे मिक्स कर लेंगे। अच्छी तरह से पक जाना चाहिए पूरा तेल में। ओके, तो अब इसमें डालेंगे हम हल्दी पाउडर। ओके, गैस मैंने बंद कर लिया है और ये है मिर्च पाउडर। ओके, अब इसको मिक्स करेंगे। उसके बाद इसे अब डाल देंगे जो हमने बनाया था dalma. ओके, सो ये है दूसरा तरीका। पहले जब मैंने बनाया था वो तरीका अलग था, लेकिन तड़का सेम था, पर ये बनाने का तरीका अलग था। तो अब डालेंगे हम इसमें कटा हुआ हरा धनिया पत्ता, डालकर इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। जो पहले हमने बनाया था वो तरीका अलग था, ये तरीका अलग था है और तड़का बिल्कुल सेम ही है। सो कैसा लगा रेसिपी कमेंट्स में बताएं और वीडियो को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। ओके, तो ये अब बिल्कुल तैयार है। ओके, खाने के लिए देखिए पहले जैसे हमने बनाया था बिल्कुल वैसे ही है और सिर्फ तड़का सेम है, बाकी तरीका इसका बिल्कुल अलग था। सो वीडियो को शेयर ज़रूर करें और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करें। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो।